नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel Prince education point पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके इंडियन Coastgaurd Navik GD DB यांत्रिक के बारे में कि आपका स्टेज सेकंड का जो फिजिकल वगैरह है वो क्या क्या हो रहा है, वहाँ पे कैसे कैसे क्या प्रोसीजर होने वाला है। कैंडिडेट अभी देकर आया है तो उसका मैंने पूरा रिव्यू लिया है अपने चैनल पर, सारा कुछ मैं आप सभी को बताने वाला हूँ। जीरो से एंट्री से लेके अपना स्टार्टिंग से लेके एंड तक का पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि वहाँ पर क्या क्या हुआ था, सब कुछ उस कैंडिडेट ने मुझे बताया। तो मैं आपको अभी दिखाता हूँ क्या क्या उन्होंने वहाँ पर हुआ है, ठीक है। तो आप सभी इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करें जिससे कि मैं आपको सारी डिटेल्स को बता पाऊँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, अगर आप इसी तरह की वीडियो पाना चाहते हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस करें ताकि मैं जब भी कोई आगे वीडियो लेके आऊँ आपको तुरंत अपडेट मिले। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। दोस्तों सबसे पहले आप लोग देख सकते हैं मैंने इनका अपना कॉन्टैक्ट नंबर इसको इनको सेंड कर दिया था। इनको कॉन्टैक्ट नंबर मैंने अपना इंस्टाग्राम पे सेंड किया था, क्योंकि देखिए मैं वैसे किसी को भी कॉन्टैक्ट नंबर सेंड नहीं करता। अगर ऐसे करूंगा तो मैं परेशान हो जाऊंगा, सभी की कॉल आती है तो अटेंड नहीं कर सकते, ठीक है ना, सबका रिप्लाई दे सकते हैं, आप लोग जानते हैं, ठीक है। इसलिए मैं आपको जो भी है अगर कोई डाउट आता है तो इंस्टाग्राम पर आप लोग मुझे मैसेज कर दीजिएगा, वहाँ पर मैं आपको सॉल्व कर दूंगा डाउट, ठीक है। इन्होंने बोला था कि मुझे रिव्यू शेयर करना है, इन्होंने बोला आईसीजी से हूँ, मैंने कहा हेलो हाँ बोलो भाई। तो इन्होंने बोला कि भाई मुझे स्टेज टू का रिव्यू शेयर करना था। मैंने कहा बोलिए बिल्कुल, आप इंस्टाग्राम वाले, इन्होंने इंस्टाग्राम पर मैसेज किया था तो मैंने कहा ठीक है। मैंने कहा अपना नाम क्या है और किस स्टेट से? उन्होंने बोला कि मेरा नाम साहिल सिंगल है और मैं अपना रा, राजस्थान डिस्ट्रिक्ट वहाँ से आता हूँ, ठीक है, राजस्थान राज्य से आता हूँ। मैंने कहा ओके और बोलिए। मैंने कहा स्टेज टू का इनका नौ नौ तारीख को था, कितने को नौ ता, नौ तारीख को था। अब बात करते हैं इनका नौ तारीख में क्या क्या हुआ था, ठीक है ना। अब बात करते हैं, इन्होंने बोला गुड मॉर्निंग जब ये पहुंच गए थे वहाँ पे, ठीक है। मैंने कहा पहुंच गए कि हाँ पहुंच गया भाई। मैंने कहा ओके गुड मॉर्निंग ब्रो। तो वहाँ पे बात हुई, मैंने कहा मदर्स डे बोला, इन्होंने विश किया, मैंने कहा सेम टू you भाई। आगे बात करते हैं और क्या क्या बात हुई, मैंने कहा चलो फ्री होके करना, मैंने कहा ओके ओके भैया, मैंने कहा ठीक है। मैंने इनको मैसेज किया तो इन्होंने तब देख नहीं पाई, ये शाम को इन्होंने मैसेज भेजा था। मैंने कहा ओके हेलो भाई, मैंने सेंटर की फ़ोटो सेंड करना, वहाँ पे क्या क्या मतलब क्या उन्होंने सेंटर का फ़ोटो सेंड किया इनका। देखिए मांगलोर में था, आप लोग सेंटर का फ़ोटो भी देख सकते हैं, ठीक है। मांगलोर में था, पूरा सेंटर का फ़ोटो आप सभी के सामने है, इसको आप देख सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं और आगे क्या क्या, मैंने कहा अब फ़िलहाल क्या कर रहे हो वहाँ पर हैं, तो उन्होंने बोला कि अभी तो बैठे हैं, मतलब इन्होंने बोला कि अभी तो अब बच्चे आ रहे हैं, मतलब बच्चे आ रहे थे उस टाइम पे। अभी वहाँ पे उन्होंने इन्होंने R T P C R report के बारे में बोला था, तो मैंने उनको बता दिया कि कब की है रिपोर्ट, उन्होंने बताया टाइमिंग वगैरह, मैंने तो इसको रिपोर्ट के बारे में बता दिया। मैंने गवर्नमेंट दोनों अप्लाई हैं, गवर्नमेंट यहाँ पे इन्होंने बताया फिर बाद में, वैसे तो गवर्नमेंट की अप्लाई थी लेकिन उन्होंने बताया बाद में कि दोनों अप्लाइड हैं, यानी कि गवर्नमेंट की चलेगी प्राइवेट की दोनों चल जाएंगी, ठीक है। इन्होंने ऐसा बताया, ठीक है। मैंने कहा टेंशन मत लो, आराम से जाओ, ठीक है। मैंने कहा ठीक है भाई। तो मैंने कहा हेलो भाई, मैंने इनको दोपहर में कॉन्टैक्ट करने की कोशिश की शाम के चार बजे, उन्होंने शाम को रिप्लाई दिया फिर रात के, ठीक है, फ्री नहीं होंगे इस वजह से। तो बात करते हैं, मैंने इनका पीएफटी हो गया, डॉक्यूमेंट हो गया, इन्होंने सब कुछ बताया। अब बात करते हैं, मैंने वन बाई वन के पूछा, इनका रिपोर्टिंग कितने लोगों ने किया था, तो इन्होंने बताया कि थर्टी वन लोगों यानी इकतीस कैंडिडेट ने रिपोर्टिंग किया था, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। मैंने कहा ओके, पहले क्या क्या हुआ स्टार्टिंग से बताओ। तो उन्होंने बोला सबसे पहले आपका सबसे पहले लाइन में लगे, यानी कि लाइन में बिठाया सभी को। उसके बाद देखिए फिर दो यानी कि कलर प्रिंट आउट आपका जो भी एडमिट कार्ड का था, स्टेज वन का और स्टेज सेकंड का, दोनों आपका जो भी एंकलेव फर्स्ट और थर्ड था वो भी साथ में यानी उन्होंने मांगा, और ओरिजिनल आईडी प्रूफ चेक किया और colour print out of application check किया और आरटीपीसीआर रिपोर्ट की कॉपी या मैसेज कोई भी है तो वो उन्होंने देखा। मैंने कहा ओके। मैंने कहा प्राइवेट और गवर्नमेंट, उन्होंने बोला कि गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों ले रहे थे, स्टार्ट यानी कि एक साथ चेक कर रहे थे, अंदर आएंगे। उसके बाद देखिए पाँच पाँच का पी एफ टी, उन्होंने बताया कि पाँच पाँच लोगों को रनिंग कराई गई। मैंने बोला, मैंने कहा पाँच पाँच कैंडिडेट की रनिंग हुई कि हाँ भाई पाँच पाँच कैंडिडेट की रनिंग हुई। देख सकते हैं भाई पाँच पाँच कैंडिडेट की रनिंग कराई गई थी। नौ तारीख को जिनका भी था उतना देख लीजिए। उन्होंने मेरे को जैसे जैसा बताया मैं आपको यहाँ पे दिखाता रहा हूँ, ठीक है। मैं इनका रोड पर ही हुई रनिंग या फिर ग्राउंड पर, तो उन्होंने बोला रनिंग फिर यानी कि तो ये सब डॉक्यूमेंट्स के बारे में बता रहे हैं ये कि क्या क्या कॉपी चाहिए होती, तो मैंने कहा ओके कि हाँ सर दो, दो सौ मीटर का ट्रैक था वहाँ पे, दो सौ मीटर का रास्ता था, कोई रोड था वहाँ पे, उन्होंने रनिंग कराई। फिर एक बार उसके बाद बायोमेट्रिक हुआ, उन्होंने बोला कि उसके बाद बायोमेट्रिक हुआ, डॉक्यूमेंटेशन में कोई आउट हुआ, मैंने पूछा तो उन्होंने बोला कि दो दो के प्रॉब्लम थी, कुछ दो को कैंडिडेट को प्रॉब्लम थी, बाकी सभी का कोई दिक्कत नहीं थी, सब ठीक था। मैंने अच्छा, उनकी प्रॉब्लम सो सॉल्व हो गई थी, दो तीन घंटे बाद बता रहे थे कि दो तीन घंटे बाद उनकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई थी, ठीक है। और उसके बाद एक का था ट्वेल्थ का, यानी कि ट्वेल्थ की मार्कशीट वगैरह में कुछ उन्होंने मिस्टेक थी तो उस हिसाब से बता रहे थे, लेकिन बाद में उन्होंने सॉल्व कर दिया था, ठीक है। उसके बाद अब दोनों उन दोनों को क्लियर हुआ या नहीं ये तो बताया नहीं, क्या मतलब इनको ये नहीं पता कि उन दोनों को क्लियर हुआ या नहीं, बाकी सब ठीक था। मैंने कहा कास्ट सर्टिफिकेट एक्सपायर वाला कोई भी दिक्कत या किसी भी तरह का कास्ट सर्टिफिकेट को लेके, तो उन्होंने बाद में बताया। फिर हमें स्टेज टू का एडमिट कार्ड दे दिया गया छोड़कर, वहाँ पे ऐसा कुछ बता रहे थे इनको पीएफटी डन होने के बाद, है ना। इसके बाद बात करते हैं, बोला नहीं अपलोड किया था वही, यानी कि वही होना चाहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, यानी कि जो भी आपने अपलोड किया था वही आपको मांगा गया। देख लीजिएगा यहाँ पे आप लोग। ईडब्ल्यूएस के बारे में बात करूँ तो देखिए उन्होंने बोला है कि देखिए ओल्ड जो एक्सपायर हो गया था वो भी चाहिए, रिन्यू वाला भी, दोनों चाहिए होता है ईडब्ल्यूएस वाले के लिए, ठीक है। और बात करते हैं आगे, मैंने कहा ओके, कोई स्टेट कास्ट सर्टिफिकेट ऐसा कुछ लेके गया वहाँ पे, तो उन्होंने बत, कुछ बताया नहीं कंफर्म तरीके से, लेकिन उन्होंने बोला कि उन्होंने अनाउंसमेंट किया था कि जो अपलोड किया है वही चाहिए, ठीक है, चाहे आपने स्टेट का किया हो या फिर आपका सेंट्रल का किया हो। देखिए मैं पहले बता चुका हूँ आपको कई बार कि देखिए स्टेट का वहाँ पे अलाउ नहीं होगा, तो मैं कंफर्म नहीं कह सकता इस बार लिए कैंडिडेट या नहीं लिए, क्योंकि इनके इनके सेंटर पे वहाँ पे नहीं थे कैंडिडेट। अगर किसी भी कैंडिडेट का स्टेट का लेके गया तो वो बताए उसको नहीं लिया या लिया है, ये बता वो, ठीक है, मुझे को बता सकते हैं। बाकी मैं स्टेट का आपको वहाँ पे अलाउड नहीं है, मैं पहले बता चुका हूँ आपको काफ़ी बार, क्योंकि आईसीजी की वेबसाइट पे सिंपली तरीके से लिखा हुआ है कि वहाँ पे केवल सेंट्रल का कास्ट सर्टिफिकेट चाहिए। किसका? सेंट्रल का। तो भाई सेंट्रल का अलाउड है तो सेंट्रल का ही अपलोड करना है, आगे से भी आप लोग ध्यान रखिएगा जो भी कैंडिडेट आगे वीडियो देखें तो, ठीक है। स्टेट का हो या सेंटर का, ऐसा कुछ बोला वहाँ पे, इनको कंफर्म नहीं है मुझे लगता है। मैंने कहा S T S T O B C ऐसा कुछ था, उन्होंने बताया नहीं, दो सिर्फ दो को बताया था, ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं था, जो भी कैंडिडेट थे उनको दो को कैंडिडेट को प्रॉब्लम थी। मैंने कहा अच्छा, अगर स्टेट का सेंट्रल का सर्टिफिकेट ऐसा कुछ बताया इन्होंने। आगे बात करते हैं और क्या क्या। मैंने कहा ओके, रनिंग में सबको पास किया कि ऑल पास, यानी सभी कैंडिडेट को पास कर रहा है रनिंग में, ऐसा कुछ नहीं कि कोई भी धीरे धीरे भी रनिंग कर रहा है ना। बिल्कुल मैंने आपको पहले बताया था, पीएफटी होने से पहले बता दिया था कि अगर धीरे धीरे रनिंग होगी तब भी कैंडिडेट को ले रहे हैं, बस रुके ना कैंडिडेट को मिला के, ठीक है। ओके, मैंने कहा रनिंग के बाद क्या क्या कराया कि एक मैंने कहा पूछा, उन्होंने कहा ओनली डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, एक बार बायोमेट्रिक, एक बजे लंच हुआ, एक बजे इनका इनका लंच हो चुका था। मैंने कहा ओके। मैंने कहा बिहार भी, इनके बाहर कोई बीच वगैरह था कोई, वहाँ पे बीच पे इनका करा दिया। मैंने कहा पुशअप्स वगैरह सेटअप्स वगैरह पी वो पीएफटी में था। मैंने कहा हाँ, मैंने कहा वो तो ठीक है। तो उसके बाद मैंने पूछा, मैंने कहा उसमें कोई आउट हुआ कि नहीं भाई, कोई ऑल पास, सभी पास हो गए। देख सकते हैं आप रनिंग के बाद थोड़ा रिलैक्स दे दिया थोड़ा सा, ठीक है। उसके बाद मैंने कहा ओके गुड कि हाँ। तो उन्होंने बोला लंच के बाद क्या क्या, क्या कराया, बायो, बोला बायोमेट्रिक और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, बस इतना ही किया था और कुछ नहीं। मैंने कहा ओके। मैंने कहा कुछ उन्होंने पास होने के मतलब उन्होंने मैंने पूछा, मैंने कहा कुछ आ, कुछ दिया उन्होंने पास होने के बाद कि नहीं, उन्होंने बोला कुछ नहीं दिया, कि वहाँ पे वहाँ पे कुछ नहीं दिया। मैंने कहा ओके। मेडिकल के बारे में कुछ बताया कि I N S Chilka में होगा मेडिकल। मैं आपको बता रहा हूँ, सभी कैंडिडेट मेडिकल के बारे में पूछ रहे थे तो मैं आपको बता देता हूँ, मेडिकल जो आपका होने वाला है वो आपका I N S Chilka में होने वाला है, ठीक है। डायरेक्ट वहाँ पे ही होगा मेडिकल, यहाँ पे नहीं हो रहा है, ठीक है। मैंने कहा ओके। मैंने कहा अब फाइनलिस्ट बोला कि 300 मेडिकल फाइनलिस्ट जो होने वाली वो जीडी में इनका था, तो 300 के लिए बोल रहे थे। अब देखो इनका क्या होता है वहाँ पे, ठीक है। मैंने कहा आपका क्लियर हो गया सब कि हाँ भाई स्टेज थ्री में ये सब बता रहा है कि जी क्लियर हो गया। मैंने कहा ओके। उसके बाद बात करते हैं, मैंने कहा ओके और बताइए। मैंने कहा कॉन्ग्रेचुलेसन भाई, जल्दी से पहुँचो चिल्का। ओके थैंक यू सर, इन्होंने थैंक यू बोला। आगे बात करते हैं और क्या क्या। मैंने कहा वेलकम, आपने कोई मैंने कहा कोई फ़ोटो वहाँ पर लिया हो तो वहाँ सेंड कर दो कि भाई अलाउ नहीं था वहाँ पे, तो इस वजह से फ़ोटो नहीं ले पाए। लेकिन रात में आपका रात में छोड़ा था इनको, मतलब काफ़ी लेट छोड़ा गया था उस सेंटर पर, पता नहीं रीज़न क्या था, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का क्या था। आठ बज के पैंतालीस मिनट पर छोड़ा तो तुरंत ये बोले कि ट्रेन से हम आ गए थे, ठीक है। ऐसा इन्होंने कुछ बोला, ठीक है। अब नेटवर्क प्रॉब्लम हो रही थी, रात को बात कर रहे थे तो इनका देखिए आप लोग देख सकते हैं ऐसा कुछ यहाँ पे एक ब्रेसलेट टाइप का था मिला था, यहाँ पे देख सकते हैं कोस्ट गार्ड की तरफ से, ठीक है भाई, ये आप लोग देख लीजिएगा। बाकी और मैंने कहा ये कोस्ट गार्ड की तरफ से मिला कि हाँ, मैंने कहा और कोई फोटो हो तो सेंड करो अपना। तो ये था इनका, देखिए फोटो आप लोग देख सकते हैं, ये है सिंगल साहिल सिंगल नाम है इनका, देख सकते हैं। ये कैंडिडेट हैं जो कि राजस्थान के कैंडिडेट हैं, जिनका आपका पीएफटी क्लियर हो चुका है। इन्होंने मेरे पास मेरे साथ अपना रिव्यू शेयर किया, इसके लिए थैंक यू सो मच. तो दोस्तों मैं आप सभी से कहना चाहूँगा, आप भी अगर अपना रिव्यू शेयर करना चाहते हैं तो देखिए सबसे पहले आप मेरे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं अगर आप आजकल में वीडियो देख रहे हैं तो। बाकी दोस्तों जो भी प्रोसेस था मैंने आपको सारा कुछ कंप्लीट डिटेल में समझा दिया है। सभी डॉक्यूमेंट्स को लेके जाएँ, कोई डॉक्यूमेंट छोड़ के ना जाएँ। और रनिंग अपना जिस भी कैंडिडेट को लगता है कि मेरा रनिंग नॉर्मल नहीं है वो भी कैंडिडेट जाए, रनिंग में कोई दिक्कत नहीं हो रही, सभी कैंडिडेट को ले रहे हैं, पीएफटी में सभी को पास कर रहे हैं, ठीक है। कुछ कैंडिडेट को प्रॉब्लम होती है, ज़्यादा प्रॉब्लम होती है तभी आउट करते हैं, अन्यथा नहीं करते हैं, ठीक है। तो मैंने इसके बारे में आपको कंप्लीट डिटेल में बता दिया, आप लोग देख सकते हैं। साहिल सिंगल का मैं इसका क्लियर हो चुका है, इनके लिए मेरी तरफ से कॉन्ग्रेचुलेसन और रिव्यू शेयर करने के लिए भी बहुत ही थैंक यू सो मच भाई कि आपने सभी को रिव्यू शेयर किया जिससे कि सभी कैंडिडेट की हेल्प हो जाए। आई होप मेरे हिसाब से बस इस छोटी सी वीडियो से आपको हेल्प मिला होगा। मिले तो प्लीज़ वीडियो को कमेंट करें और लाइक जरूर करें सभी दोस्तों में, उन सभी कैंडिडेट तक पहुंचाएं जो भी आपका पीएफटी होने वाला है, ठीक है ना। तो आप सभी को मेरे हिसाब से उनको शेयर करना चाहिए, बस इसी तरह की रिक्वेस्ट है। आई होप वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करें और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस करें ताकि मैं कोई जब भी आईसीजी के रिगार्डिंग वीडियो लेके आऊँ तो आपको सबसे पहले मिले। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।